नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको हमारी यूट्यूब चनल टार्गेट सीविल स्रसिस में दोस्तों आज है 21 जनवरी और मदप्रतिस के डेली करेंट अफेर में आज हम पढ़नेगे 21 जनवर की करेंट अफेर तो लेक्चर ध्यास देखिएगा और अदेकि दोस्तों जिस ब्रेल दिवस मना जाता है 9 जनवरी को भारती प्रवाशी दिवस मना जाता है 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मना जाता है और 12 जनवरी को दोस्तों राश्ट्री यूवा दिवस मना जाता है ठीक है और अंतर राश्ट्री यूवा दिवस का मना जाता है 12 अगस्त को मन खेल सनुआ भुष मना जाता है ऩो फूस्दे हैं राज चार दिसंवर को मना जाता है निवी करते हैं तो यादर कि पंधर सुनवरी को दिवस आठर König वायू सेनल दिवस और चार दिसंबर को नौ सेनल दिवस मना जता है। मगाले और त्रिपूर को इकीस जंवरी 1912 को अलग-अलग राजय का दरजा दिया गया था ह। दोस्तों बात करें यहां पर मनिपूर की तो यह है मनिपूर यह अपनी बॉर्डर किस देश के साथ सेयर करता है दोस्तों म्यामार के साथ सेयर करता है और इसकी कैपिटल का है दोस्तों इमफाल है इसमें सोला डिश्टीक है यहां की गवर्नर को है दोस्तों अभी तो यह गन तो कौन सभी है ягरतला है और इसके अभी को नारायन सथी typical और मिनिस्टर को संगाता है। और यहां की राजी सभाज सीट की संक्या एक है और लोग सभाज सीट की संक्या दो है चल दोस्तो सबसे पहले हमने जो करनेटर पहले तो इसका रिविजन कर लेते हैं उसके बाद स्टार्ट कर रहे हैं हमा आज की करनेटर तो कल के करेंट एफेर में पहला कोसन था हमारा अटल संग्रहले की स्थापना हमारे मद्रप्रदेश के किस जिले में की जाएगी दोस्तों तो यह की जाएगी गवालियर में तो इसका आंसर शाएगा option no.C ठीक है दोस्तों यह अटल भीहर वाजपी जी की जन्म भूमी भी है गौलियर तो यहीं पर अटल संग्रहले की स्थापना की जाएगी जो गौलियर के स्कूल में अटल भिहरी वाजपी ने पढ़ाई की थी वहाँ पर की जाएगी ठीक है देखी दोस्तों आज 25 दिसंबर और 25 दिसंबर को मनाया जाता है सुसासन दिवस 25 दिसंबर तक सुसासन स प्रदर्शित करना और उनकी नकल करना है आजादी का अम्रित महुत्सा उच्छो के हिस्से के रूप में दोस्तों 20 से 25 दिसंबर को सुसासन अपता मना जा रहा है पूरू प्रदानमंत्री अटल भिहरी वाजपे जी की जैनती के आउसर पर दोस्तों 25 दिसंबर को प्रतिवर सुसासन दिवस के रूप में मना जाता है इसका उद्देश से दोस्तों भारत के नागरिकों के मद्ध सरकार की जवाब देई की प्रति जागारूकता पैदा करना है तो सुसासन दिवस मनाना हमारे देश में कब से स्टार्ट हुआ था? 2014 से स्टार्ट हुआ ठीक है? और द अप्रेल 1999 तक 13 महने की अवधी के लिए अपना दूसरा कारिकाल उसके बाद 1994 से 2004 तक पूर्ण कारिकाल दिया है और संसत में दोस्तों उनका पहला प्रवेश 1962 में राजिस सबा के माध्यम से हुआ था वह साथ बार लोग सबा के लिए चुने गय थे दोस्तों देकि दोस्त संसत के रूप में पंडित गोविंद वल्लभौ पंट पुरुस्वानित किया को कंसा भारत रतने संसतर को किस जिले में इस्ताइल करने मिल से मिल गई दोस्तो तो यह बुरानपूर में तो इसका आंसर का जगा ऑप्सन नमबर ए ठीक है दोस्तो बुरानपूर में मद्रप्रदेश का पहला टेक्स्टाइल क्लस्टर को स्थापित करने की स्विक्रति मुक्यमंत्री सिवरासी चवांजी के दोरह मिल गई है और दोस्तो अभी इसको कैबिनेक्ट से मंजूरी मिलना बाकी है ठीक है दोस्तो बात करम यहाँ पर बुरानपूर की तो हमारे मद्रप्रदेश का सबसे दक्षीनी जिला कौन सा है दोस्तो तो वो बुरानपूर है ठीक है और देखी यह है बुरानपूर की लोकेशन यह हमारे मद्रप्रदेश का सबसे दक्षीनी जिला है किस राज्य के साथ अपनी बॉर्डर सेयर करता है दोस्तो महाराष्ट के साथ ठीक है मद्रप्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है दोस्तो तो वो मुरैना है याद रखीगा और थी और दोस्तो अब अब मद्हप्रदेश का पहला टेक्स्टाइल क्लस्टर का अबी निर्मान कहा पर जाएगा तो यह बुरहनपूर में किया जाएगा इसको सून दोस्तो हमारा केंद्री घ्रहमंत्रा ले ने डेश का सर्वस्रेस्ट आरक्षक ट्रेंग सेंटर के रूप मे हमारे मद्रप्रदेश के किसी जिले के पुलीस ट्रेनिंग सेंटर को चुना है दोस्तो तो ये इंदौर के पुलीस ट्रेनिंग सेंटर को चुना है तो इसका आंसर क्या जाएगा ओप्सन नमबर ए ठीक है इंदौर दोस्तो हमारे केंदरी ग्रहमंत्री को है तो ये है अमित स हाए ह 되면Jack केंद्री ग्रवंत्र आइंटर त्रेनिंग सेंटर के रूप में 도्सकों वर्यमाइर के द्शनreet माoter किहा गया जाएगा दो यह बीung से प्रहंब किया जाएगा तो इसका आंबर मार्च और अप्रेल में तो भारतिय टीम में हमारे मदप्रदेश की बेटी पुझा वस्तरकार को भी सामिल किया गया है दोस्तों हमारा दिव्यांगो के UD ID कार्ड बनाने में किस राजय ने प्रतम इस्थान हासिल किया है दोस्तों तो यह हमारे प्यारे मद्दप्रदेश ने तो इसका अंसर हो जाएगा भवन विकास निगम का गठन किया गया है तो इसका अंसर के जगा ऑफ्सन नमबर सी ठीक है मद्दप्रदेश गवर्मेंट के दवारा भवन विकास निगम का गठन किया गया है अधिगुरु आचारे संकर अचारे की बहुधातु प्रतिमा यानि स्टेच्यू आफ वेननेस अमकारेस्वर में स्थापित होगी दोस्तों इसकी उचाएक कितनी होगी तो यह होगी 108 फेट तो इसका अंसर के जगा आफ्सन नमबर बी और दोस्तों ओंकारेस्वर कहां पर रिस्तित है यह किस जिले में इस्तित है तो यह हमारे मंत्रप्रदेश के खंड़वाड इस्ट लमबाई दोस्तों कितनी है सबसे लबी है किbons वारा प्रिटिस की यह जो कि湖 है और पर इस थी में पर नादियों का में किया गया तो यहाज लौपाल में तो इसका आंसर कर जोगा option number B भुपाल में 25 वे राजिस्तरी ये युवा मौत्साओ कायोजन किया गया तो दोस्तो अब इस्टार्ट करते हैं आज की करेंटेफेर तो आज की करेंटेफेर में पहला कोसन है हमारा भाबा Atomic Research Center इसको दोस्तो बार्क भी बोला जाता है तो इसकी तकनीक सीवेज के कचरे को खाद में बदलने वाले सहियंत्र की सुरुवात हमारे मदरप्रदेश के किस जिले में होगी दोस्तो तो ये होगी हमारे मदरप्रदेश के आर्थी क्यों मौदुगी कराजधानी इंदौर में तो इसका आंसर क्यों जोगा option number A ठीक है इंदौर दोस्तो सबसे बहले हम बात करें बार की इसकी full form क्योंती है बाबा atomic research center इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तो तीन जनवरी 1954 को ही थी और इसके founder कों थे होमी जहागिर बाबा थे और इस संबंध हमारे मद्दप्रदेश के किस जिले से है तो यह है असोक नगर से तो इसका आंसर कर जागा option number C और दोस्तो यह है हमारे मद्दप्रदेश के पूरु विदायक लक्षमिनारा इंगुपता जी और यह हमारी मद्दप्रदेश के cabinet में मंत्री भी रह चुके हैं दोस् चलिंटी दोस्तों अब सार्ट करते हैं माद्प्र्देश का पहल से सामने मद्दप्रदेश क पहला मद्प्रदेश के सामने कटनी स्टोन से बना ट्यार हो गया है और अब तक ट्रैफिक पुलिस हलके बूत का ही इस्तमाल करती थी एक्जिक्वीटिव इंजीनियर अनिल टटवाडे ने बताया कि इस बूत पर फ्लर्ड लाइड भी लगाई गई है और दूसरे चरण में विधानसभा गेट फर्च के सामने भी ऐसा ही एक और बूत बनाया जाएगा इसके लिए करी 22 लाक रुपए खर्च किये जा रहे है ठीक है तो याद रखिएगा मद्रदेश का पहला ट्रैफिक बूत कहां बना गया है तो हमारे मद्रदेश की राज़दानी भूपाल में बनाया गया है केंद्र सरकार के नर्चरिंग नेबर हुड चैलेंज में किस स्मार्ट सिटी को पुरुस्कुरत किया गया है ठीक है तो देखिए आवास एवं सहरी कार्य मंत्राले भारत सरकार के स्मार्ट सिटी मिसन के अंतरगत चलाए गए नर्चरिंग नेबर हुड चैलेंज में स्मार्ट सिटी जबलपूर को पुरुस्क्रत किया गया है और इस प्रतियोगीता में 100 स्मार्ट सिटी में से बहतर कारे करने वाले टॉप 10 सहरों को पुरुस्क्रत किया गया है जिसमें जबलपूर भी सामिल है और कुनाल कुमार मिसन डारेक्टर स्मार्ट सिटी मिसन भारत सरकार द्वारा अवार्ट की घोसना की गई है और यह जबलपूर के लिए एक बड़ी उपलब्दी भी है दोस्तो नर्चरिंग नेबर हूट चैलेंज का मुख्य उद्देश क्या है तो सुन्य से पाच वर्ष के बच्चों के लिए अनुकुल माहोल तयार करने मुलबुत सुविदाओं को बढ़ाने की दीशा में कारी करना तथा ऐसे चेतरों को विक्सीत करना जहां बच्चे अपने अभीभावकों के साथ सुरक्षित गुमे एवं खेलखूत कर सके दोस्तो सव स्मार्ट सिटी में से हमारे मदब्रदेश में कितनी स्मार्ट सिटी बन रही है तो ये बन रही है साथ कौनकौन सी तो एक तो ग्वालियर दोस्तो, एक उजयन, इंदोर, एक हमारे मद्प्रदेश की राजधानी भोपाल, जबलपूर, सागर, रिक सतना ठेक है, दोस्तो यह हमारे मद्प्रदेश में साथ Smart City बन रही है और हमारे देश में कुल 100 Smart City बन रही है, ठेक है किस जिले की सुकन्या गुपता ने इस्तामबूल में महिला एसियन गेंस में 8 गुल्ड मेडल जीती है दोस्तो यह किस जिले की है दोस्तो तो यह हमारे मद्रप्रदेश के अलिराजपूर डिश्टी की है तो इसका आंसर क्या जाएगा आपसन नमबर डी ठीक है और नगर की होनार बेटी सुकन्या गुपता ने हाली में टर्की के इस्तामबूल में हुई पावर लिफ्टिंग इस परदा में 8 गोल्ड मेडल जीते हैं और सुकन्या इस खेल की हर कैटेगिरी में अवल रही है साथी और All Champion का खिताब भी हासिल किया है नगर की गुपता पर लिफ्टिंग इस परदा में भारत के प्रतिनदीत का आउसर मिला और इस परदा में सुकन्या ने 8 गोल्ड मेडल हासिल किये है जो इस जिले के लिए खुसी की वात है दोस्तो और दोस्तो बात करें हम यहाँ पर अली राजपूर की तो यह है अली राजपूर डिष्टिक क को किया गया था यह हमारे मदप्रदेश का 49 वा डिष्टिक है ठीक है उसके बाद 24 मई 2008 को दोस्तो सिंग्रॉली का गठन किया गया था कब 24 मई 2008 को यह सिंग्रॉली की लोकेशन सिंग्रॉली दोस्तो हमारे मदप्रदेश का 50 वा डिष्टिक था ठीक है यह किस जिले से गुजरात और महारास्टा ठीक है और जहाबो किस राज्य के साथ अपनी बॉटर सेयर करता है तो एक तो गुजरात हो गया और यहां पर राजिस्थान हो गया ठीक है और देखिए उननचासवा जिला अलिजाशपूर पचासवा सिंग्रॉली और इंकावनवा आगरमालवा साजापूर से ऐलग बना था यह अपनी बॉटर किस राज्य के साथ सेयर करता है तो राजिस्थान के साथ करता है और दोस्तो बात करहांबाल्य Mosdbroode superstars का 22 जीला कौन सा है तो यह निभाणी ठीक है किस जीले से अलग बना था गांतनल औ가 जук्ता तक यहां बात किहिंगा घोरिया और और ढुप्ता निकिया है और आज के लिए अपका कोशन ने चममबल परियोझना में मत प्रधाइस के साथ किस और राजी की भागयदारी है उत्तरप्रदेश, गुजरात, राजिस्तान या महाराष्ट तो इसका आंसर पुरा डेटेल में दीजिएगा दोस्तो और देखी ये है हमारा टेलिग्राम चैनल टार्गेट सीविल सरसेज इस पर डेली 20 कोशन का क्वीज होता है जिसमें 15 कोशन जो रहते हैं मदरप्रदेश चैनल आको पूछे जाएं दोस्तो आज के लिए इतना ही ठाईक्यू पर वाचें इस वीडियो